तेहरी जील के उपर बन रहा ये है डूबरा चांडी पुल जो महज चुनावी मुद्दा ही बन कर रह गया है इस पुल की जब नीव रखी गई थी वो साल था 2006 डूबरा चांडी पुल के नीव का पत्थर प्रताप नगर की डेड़ लाख की आबादी के लिए खुशी की लहर दोड़ गई थी लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि ये खुशी आई तो है लेकिन की चादर ओड़े 2006, 2007, 2008 ऐसे ही साल बीतते गए और आ गया 2019 लेकिन पुल अब तक भी बन कर तयार ना हो पाया निश्ची तोर पर प्रताप नगर का लाइद लाहिन कहे जाने वाला दोबरा चांटी पुल निश्ची तोर परताप नगर के जनता कई बरस से देखती रहेगी दोबरा चांटी पुल, डोबरा चांटी पुल लोग आश और उमेद में बैठे थे और आप लोगों के आस और उमेद धिरी दीरे खातम होती जा रही है कई बर्स बीद गए दोबरा चांटी पूल नहीं बन पाया, लोगों को कई किलोमेटर की दूरी तै करके अपनी खादयान सामगरी आधी पुलाना पड़ता है, पड़ता है लोगों की आखे लालोगे दोबरा चांटी पूल नहीं बन पाया, लोग नेताओं को देखे अब मन परताम नगर को बड़ी राहत मिलती, परताम नगर का लाइप लाहिन कहे जाने वाला दोबरा चांटी पूल नबनने से लोगों को घंसाली और चिन्याली सोर्चे इतनी कई 120 किलोमेटर की दूरी तै करके परताम नगर मुख्राले आना पड़ता है, लोगों को खादयान सरकार आई और चली गई, दावे किये गए जो सरकार की साथ ही हवा हो गए, और जनता की आखे अधर में अटके पुल के निर्मान कारे को निहारती रही, लेकिन चुनाव नजदीक हैं और अब जनता चुप नहीं है, 13 साल से अधर में अटका पुल चुनावी मुद्दा ब अब मुद्दा भी है, अब जितने हारने का कहीं ने कहीं लक्ष भी है, आज नहीं तो कल बनेगा, अब तो यह हाई कोर्ट में भी, अन्जटी में भी, नेशनल क्रीन टेबलर में भी इनने अफिडेमित फाइल कर दिया है, इस अधर बना करके देंगे पुल, आज अगर य है, कॉंग्रेस पूर्व विधायक ने पुल ना बनने का दारोमदार बीजेपी के सर फोड दिया, सुनिए उनका क्या कहना है, देखिए यह दुखत बात है, प्रताब नगर की आवशक्ताओं की पूर्ती और टीरी बांध के कारण जो समस्या हो गई, उससे प्रताब नग पर बड़ी बस और बड़े ट्रक नहीं चाह सकते थे, इस डिजाइन का निर्मान नहीं किया गया, उसके बाद पूरे देश में टेंडर निकाला गया, लेकिन टेंडर अब डिजाइन नहीं मिल पाया, फिर अंतरास्ट्य बिढ की गई, तो उसमें डिजाइन मिला, उसका निर्मान सुचार रूप से हमारी सरकार ने शुरू कर दिया था, जब परताब नगर के लोगों ने मुझे आसरी बात दिया, तो मैंने इसका काम सुचार रूप से शुरू कर दिया था, लेकिन आज पता लगा कि फिर इसका काम बंद हो गया, ये कहीं न कहीं गौर्मेंट बचट भी जारी किया गया लेकिन पुल का निर्मान नहीं हो सका है फिर पार्टियां पल्ला जड़ने के लिए आरोप और प्रतियारोप का खेल खेलने लगती है और जनता की समस्या जसकी तसर रह जाती है बहर हाल अब देखना ये होगा कि कब तक इस पुल का निर्मान कारे पूरा हो पाएगा तिहरी से सूर्य प्रकाश रमोला की रिपोर्ट पंजाब केसरी टीवी